क्या बोला मैंने? ज़िंदगी में एक एटीट्यूड हमेशा रखो कि पटना है तो पट, वरना बाजू में हट। दोस्तों ये एटीट्यूड अगर आप रखोगे ना तो आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। दोस्तों कुछ दिन पहले एक भाई ने मुझसे comment बॉक्स में एक सवाल पूछा, जो सवाल पढ़कर मुझे ऐसा लगा कि इस भाई ने जो सवाल पूछा है ना, वो हर एक पुरुष के दिमाग में कभी ना कभी तो आता है। दोस्तों वो सवाल क्या था आपको पता है कि उस भाई ने मुझसे ऐसा पूछा कि भाई अगर कोई औरत या फिर अगर कोई लड़की हमसे पटने से मना करे, मतलब हम अगर उसको प्रपोज करते हैं, हम अगर उसके सामने अपने प्यार का इजहार करते हैं और वो अगर हमको ना बोले, मतलब वो हमारा प्रपोजल ठुकरा दे, तो उसके बाद हम उसको कैसे पटाए। दोस्तों ये जो सवाल है ना, ये हर एक पुरुष के दिमाग में आता है और ज़्यादातर पुरुष इस सिचुएशन में हमेशा फंसते हैं कि वो अगर किसी भी औरत को प्रपोज करते हैं और वो औरत उन, उनको सीधा ना बोलती है, तो उसके बाद भी मतलब उस पुरुष को ऐसा लगता है कि मुझे उसको पटाना है। तो दोस्तों आज का वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि इस प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन है ना, वो मैं आपको पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ देने वाला हूँ। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को बिल्कुल भी आधा अधूरा मत देखो, क्योंकि ये वीडियो आपके ज़िंदगी का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों देखो, अगर आपको कोई भी औरत या फिर अगर आपको कोई भी लड़की बहुत ज़्यादा पसंद है और आपने उसको प्रपोज भी किया है, मतलब आपने उसको बोल दिया है कि मुझे तुम पसंद हो, पर फिर भी उस औरत ने आपको सीधा ना बोला है कि मैं तुम्हारे साथ बिल्कुल भी नहीं रह सकती या फिर मैं तुम्हारे ज़िंदगी में नहीं आ सकती, तो उसके बाद ना दोस्तों आप सबसे पहले आप देखो कि आपने कहीं प्रपोज करने में ज़्यादा जल्दबाजी तो नहीं की थी। मतलब अगर उस औरत की और आपकी दोस्ती हुए कुछ ही दिन मतलब हुए थे और आपने कुछ भी उसको इम्प्रेस करने के लिए नहीं किया था और डायरेक्टली जाकर उसको आपने मतलब प्रपोज किया था, तो ऐसे कंडीशन में वो आपको ना बोलना दोस्तों एकदम जायज़ है, क्योंकि आप अगर उसको इम्प्रेस करने के लिए कुछ भी प्रयास नहीं करोगे और डायरेक्टली जाकर उसको ऐसा बोल दोगे कि आप मुझे पसंद हो, तो वो आपसे इम्प्रेस नहीं होने वाली। पर दोस्तों अगर आपने उसको प्रपोज करने से पहले अगर आपने थोड़ी मतलब थोड़ी बहुत मशक्क़त की थी, मतलब मतलब आपने कुछ ना कुछ तो ट्राई किया था और फिर उस, वो औरत आपको ना बोले, तो दोस्तों देखो एकदम ध्यान से देखो कि उसने आपको ना क्यों बोला है। उसके बाद दोस्तों आपको ना दोस्तों एक काम करना है कि आपको जब वो मतलब जब वो ना बोले तो आपको कैसे भी करके उसके साथ इमोशनल अटैचमेंट बनाने की कोशिश करनी है। अब दोस्तों इमोशनल अटैचमेंट क्या होती है? दोस्तों इमोशनल अटैचमेंट मैंने बहुत सारी वीडियो में एक्सप्लेन की है। दोस्तों मैं फिर से आपको बता रहा हूँ कि इमोशनल अटैचमेंट मतलब क्या होता है कि अगर वो औरत किसी ना किसी प्रॉब्लम में है तो उस प्रॉब्लम से उसको बाहर निकालना और ऐसे प्रॉब्लम से जिस प्रॉब्लम में उसको कोई भी बंदा सपोर्ट नहीं कर रहा, मतलब जब वो अकेली होती है ना तब उसके साथ खड़े रहना। दोस्तों इससे दोस्तों क्या होता है कि जब वो औरत किसी ना किसी प्रॉब्लम में है और उसके साथ कोई भी बंदा खड़ा नहीं है और आप उसके साथ खड़े रहते हो, आप उसका प्रॉब्लम सॉल्व करते हो, आप उसकी बाजू लेते हो, तो उसके दिल में ना आपकी एक जगह बनती है कि एक समय ऐसा था कि जिस समय कोई भी बंदा मेरे साथ नहीं था पर इस बंदे ने मुझे सपोर्ट किया, और ऐसा होने के बाद वो आपके ऊपर इम्प्रेस ज़्यादा होती है। दोस्तों इसको ही इमोशनल अटैचमेंट कहते हैं। या फिर अगर उस औरत का कोई ना कोई सपना है जो पूरा करना चाहती है पर वो सपना पूरा करने के लिए उसको कोई भी सपोर्ट नहीं कर रहा और आप उसका सपना पूरा करते हो, तो दोस्तों वो भी दोस्तों इमोशनल अटैचमेंट में शामिल होता है। दोस्तों इमोशनल अटैचमेंट का मतलब मोटा-मोटा मतलब ऐसा है कि उस औरत के लिए कोई ना कोई ऐसा काम करना जो उसके लिए कोई भी नहीं कर सकता। दोस्तों आप अगर ये करने के बाद, मतलब जब आप ये जो इमोशनल अटैचमेंट है वो पहले उसके ऊपर अप्लाई करो और ये करने के बाद आप उसको थोड़ा टाइम दो, क्योंकि अगर आप जल्दबाजी दोस्तों करोगे ना तो वो आपके ऊपर इम्प्रेस नहीं होगी। आप उसके साथ इमोशनल अटैचमेंट बनाओ, उसके दिल में घुसो और उसके बाद उसको थोड़ा सा टाइम दो और उसके बाद फिर से उसको पूरे दिल से बोलो कि मुझे तुम बहुत ज़्यादा पसंद हो, मैं तुम्हें धोखा कभी भी नहीं दूंगा, मैं तुम्हारे ऊपर उतना प्यार करता हूँ जितना शायद तुम्हारे ऊपर कोई भी प्यार नहीं करता। अगर तुम मेरी ज़िंदगी में आओगे ना तो मैं तुम्हें सभी प्रकार के सुख दूंगा, मैं तुम्हारी सभी प्रकार की इच्छाएं अपेक्षाएं पूरी करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों ऐसा दोस्तों आपको जो दिल में आता है वो उसके सामने बोलो और सच्चे दिल से उसको प्रपोज करो। और फिर भी दोस्तों वो अगर आपसे ना बोले, मतलब वो आपको बोले कि नहीं नहीं मैं तुम्हारी ज़िंदगी में नहीं आ सकती, तो एक बात दोस्तों मेरी ध्यान में रखो कि वो चैप्टर वहीं पर क्लोज कर दो, क्योंकि इतना करने के बाद अगर कोई औरत या फिर अगर कोई लड़की आपसे नहीं पटती, मतलब, मतलब उसका दिल आपसे पिघल नहीं जाता, तो दोस्तों उस औरत के पीछे पड़ने का कोई भी फ़ायदा नहीं है। दोस्तों ज़िंदगी में एक एटीट्यूड हमेशा रखो। क्या बोला मैंने? ज़िंदगी में एक एटीट्यूड हमेशा रखो कि पटना है तो पट वरना बाजू में हट। दोस्तों ये एटीट्यूड अगर आप रखोगे ना तो आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आप ज़्यादा औरतों के पीछे नहीं पड़ोगे। दो, दोस्तों मैंने क्या बोला, मैं फिर से आपको बोल रहा हूँ कि पटना है तो पट वरना बाजू में हट। दोस्तों ये एटीट्यूड आपको रखना ही पड़ेगा, तब दोस्तों आप एक अच्छे मर्द समाज में दिखोगे। क्योंकि दोस्तों एक अच्छे मर्द की क्वालिटी ऐसी होती है कि वो ज़्यादा औरत के पीछे नहीं पड़ता, वो कुछ ट्राई करता है और उसके बाद वो औरत उससे इम्प्रेस नहीं होगी तो वो सीधा बोलता है कि पटना है तो पट वरना बाजू में हट। दोस्तों ये एटीट्यूड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।